नमस्कार दोस्तों, welcome back. बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की और क्या मार्केट यहां पर BULLISH हो सकता है फरवरी के मंथ में। और उसी के साथ बीटीसी ने यहां पर $38,000 को हिट कर दिया है। क्या कुछ अपडेट्स आ रही है और कहां पर ऐसा हुआ है कि बीटीसी $38,000 के ऊपर जा चुका है। तो आते हैं सबसे पहले उसी अपडेट की ओर जो यहाँ पर नाइजीरिया कंट्री से जुड़ी और नाइजीरिया की अगर हम बात करें, इनकी जो यहाँ पर गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट्स, उसके द्वारा जो यहाँ पर एटीएम कैश विड्रॉल्स है उसमें जो लिमिट्स है वो लगाई जा रही है और उसी की वजह से यहाँ पर जो बीटीसी का प्राइस है वो ग्रो करते हुए नजर आ रहा है। The price of one BTC in Nigeria has skyrocketed to the equivalent of $38,000 in the local currency the naira. जहां पर अगर हम बीटीसी के एक कॉइन की बात करें, जो कीमत यहां पर हो रही है वो $38,000 के आसपास जा रही है। मतलब अगर हम यहां पर कंपैरिजन करें इनकी जो लोकल करेंसी है द नायरा, उससे अगर आप कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर जो प्राइस हो रहा है $38,792 हो रहा है एक बीटीसी का। यहाँ पर अगर हम इनके एक्सचेंज की बात करें, Nigerian crypto exchange Naira X पर अगर आप यहाँ पर चेकआउट करेंगे तो जो कीमत हो रही है वो काफ़ी ज़्यादा हो रही है और उसका एक रीज़न है कि यहाँ पर सेंट्रल बैंक जो है नाइजीरिया की वो इम्पोज कर रही है limits on ATM cash withdrawals और यहाँ पर वो चाहती है कि वो कैशलेस सोसाइटी बनाए, मतलब कैश का जो यूज़ है वो काफ़ी कम यहाँ पर हो, जिस वजह से बीटीसी के जो प्राइस है उस पर इंपैक्ट देखने को मिल रहा है और इसका जो प्राइस है वो $38,000 के ऊपर देखने को मिल रहा है इनके एक्सचेंज पर। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर जो जुड़ी हुई है यूएसए से, जहां पर अगर हम यूएसए में जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं उनकी बात करें, उनका जो यहाँ पर इंटरेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रहा है, मतलब वो यहाँ पर क्रिप्टो को लेकर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं। और जो यहाँ पर रिपोर्ट्स शेयर की गई है वो आप देख सकते हैं, मैट्रिक्स स्पोर्ट्स के द्वारा यहाँ पर जो रिजल्ट है वो यहाँ पर शेयर किया है, जिसमें ये कहा जा रहा है 85% of BTC buying being the result of American institutional players. मतलब बीटीसी की जो बाइंग अभी के समय में हो रही है, 85% जो बाइंग हो रही है वो यहाँ पर रिजल्ट है अमेरिकन इंस्टीट्यूशनल प्लेयर्स का, जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं उनका, जो यहाँ पर बीटीसी को बाय कर रहे हैं और अभी भी वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नजर आ रहे हैं बीटीसी को लेकर और इसकी बाइंग इसी वजह से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होते हुए नजर आ रही है। उसके अलावा यहाँ पर एक सर्वे भी किया गया और उस सर्वे में अगर आप देखें जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स से जुड़ा हुआ है उनका यहाँ पर क्या फॉरकास्ट है, क्या प्रिडिक्शन है, वो ये कह रहे हैं कि ये जो साल होगा वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग होने वाला है। 65% यहाँ पर जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बीटीसी का जो प्राइस है वो हंड्रेड के डॉलर तक हिट कर सकता है। वैसे अगर हम बात करें यहाँ पर इस साल की, ये साल काफ़ी अच्छा हो सकता है। जनवरी का मंथ काफ़ी अच्छा गया, लेकिन फरवरी का मंथ डिपेंड करने वाला है आने वाले 2 से 3 दिनों में, मतलब फर्स्ट ऑफ फरवरी वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि जो यहाँ पर फेड है उनके द्वारा इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ाया जा सकता है और अगर वो इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं मार्केट में जो नेगेटिव इंपैक्ट है वो देखने को मिल सकता है। लेकिन फिर भी 65 परसेंट ऑफ इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ पर सर्वे में एग्री किया हुआ है कि BTC 100 के डॉलर को हिट कर सकता है। फ्यूचर में अगर हम देखें ऑलमोस्ट 2025 एक ऐसा साल हो सकता है जहां पर ये जो टारगेट है कहीं ना कहीं वो अचीव हो सकता है। BTC 100 के डॉलर को हिट करेगा क्योंकि लगातार यहाँ पर जो एडॉप्शन है वर्ल्ड वाइड वो क्रिप्टो करेंसी का हो रहा है। नाइजीरिया में आपने देखा वहाँ पर वो कैशलेस होना चाहते हैं, सोसाइटी ऐसी क्रिएट कर रहे हैं जो कैशलेस हो, जहां पर डिजिटल करेंसी का यूज़ हो। तो डिजिटल करेंसी का अगर यूज़ होगा तो बीटीसी की जो यूटिलिटी है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर ग्रो होगी, काफ़ी सारी कंपनीज वहां पर उसे यूज़ कर सकती है। उसके साथ ही मार्केट स्टडीज का ये भी मानना है कि यहाँ पर फर्स्ट ऑफ फरवरी को जो फेड के द्वारा मीटिंग होने वाली है उसमें जो जेरोम पावेल है लगातार यहाँ पर इंटरेस्ट रेट्स को हाइक करेंगे। मतलब अभी भी यहाँ पर जो अपडेट आएगी वो कहीं ना कहीं इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ाने से ही आएगी और उसी वजह से मार्केट पर थोड़ा नेगेटिव इंपैक्ट यहाँ पर देखने को मिल सकता है, तो उसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए। अगली अपडेट यहाँ पर जुड़ी है एआई इंटेलिजेंस, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, जिसकी अगर हम बात करें एडॉप्शन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का होता हुआ नजर आ रहा है। और माइक्रोसॉफ्ट के साथ भी आपने देखा था, माइक्रोसॉफ्ट ने एक बड़ा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है चैट जीपीटी कंपनी में, जिसका अगर हम यहाँ पर यूजर्स बेस की बात करें उसके जो यूजर्स हैं वो काफ़ी तेज़ी से यहाँ पर ग्रो हुए। अगर हम देखें ऑलमोस्ट यहाँ पर वन मिलियन जो यूजर्स है वो इस कंपनी ने लगभग पाँच दिनों में कंप्लीट कर लिए, काफ़ी बड़ी अचीवमेंट उसके लिए। और वो जो कंपनी है वो यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से जुड़ी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यहाँ पर 2023 के लिए एक काफ़ी बड़ा टॉपिक बना हुआ है। काफ़ी सारी कंपनीज यहाँ पर इनमें इंटरेस्टेड है, जिस वजह से अगर हम यहाँ पर इन कंपनीज के कॉइन्स की बात करें तो वो भी यहाँ पर ग्रो कर रहे हैं। एक और क्रिप्टो प्रोजेक्ट है जिसका आप एग्जांपल ले सकते हैं फेच डॉट ए आई, जिसका नेटिव टोकन है फेट, उसके प्राइस में लगभग 212% का पंप देखने को मिला है अगर हम लास्ट 30 डेज में कंपेयर करें। इसके अलावा एक और यहाँ पर प्रोजेक्ट है ए जी आई एक्स, उसका जो प्राइस है वो भी 293% तक इंक्रीज हो गया। तो ये कुछ ऐसे कॉइन्स है जो ए आई पर बेस्ड है और ए आई का फ्यूचर यहाँ पर दिखाई दे रहा है। काफ़ी सारी कंपनीज यहाँ पर इंटरेस्टेड है, इन्वेस्ट भी कर रही है, तो कहीं ना कहीं ऐसे कॉइन जो इन पर बेस्ड है उनके प्राइस में बड़ा पंप देखने को मिल सकता है, तो आपको उन कॉइन्स पर भी थोड़ा फोकस करना चाहिए। दोस्तों और कोई भी अपडेट पाने के लिए तो चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। Thank you.